Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने मोस्ट इंपॉर्टेंट फिजिक्स का lecture video लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें हम लोग पढ़ने वाले हमारे फिजिक्स के लिए यानी कि इलेवेंथ स्टैंडर्ड के फिजिक्स सब्जेक्ट का पहला चैप्टर हमने शुरुआत किया था दोस्तों। जस्ट प्रीवियस लेक्चर में हमने शुरुआत किया था, जिसका नाम है यूनिट्स एंड मेजरमेंट, जो कि पहला चैप्टर है फिजिक्स का, बहुत ही बेहतरीन चैप्टर, जिसमें आज हम लोग देखेंगे इस चैप्टर का लेक्चर नंबर टू, जो कि अगेन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट lecture video होने वाला है। तो दोस्तों एक चीज मैं यहाँ पे बताना चाहूंगा कि आपने भले यहाँ पे इलेवेंथ स्टैंडर्ड की शुरुआत कर दी है, लेकिन आप लोग को अपना टेंथ तक का जो पैटर्न जो था उसको थोड़ा सा भूलना पड़ेगा, क्योंकि देखो इलेवेंथ स्टैंडर्ड में जब आप आ जाते हो तो आप रियल लाइफ फिजिक्स पढ़ते हो, यानी कि इसके पहले जो आपने फिजिक्स पढ़ा वो बहुत ही सिंपल लेवल का फिजिक्स था। तो रियल लाइफ फिजिक्स पढ़ते हो, रियल लाइफ आप केमिस्ट्री पढ़ते हो, मैथमेटिक्स एकदम हाई लेवल का हो जाता है, और बायोलॉजी जो होता है वो थोड़ा सा अलग हो जाता है, यानी कि एक प्रैक्टिकल तरीके से आप पढ़ते हो। तो इसके लिए आपका पेशेंस लेवल आपको बहुत ज़्यादा चाहिए, धीरे धीरे ही चीज़ें समझ में आएगी। हो सकता है जब पहली बार हम लोग फिजिक्स पढ़ते हैं या फिर केमिस्ट्री पढ़ते हैं तो हो सकता है बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो हमें नए लगते हैं, नए मतलब क्या होता है, एकदम न्यू लगता है, जिससे हमें थोड़ा बहुत समझ में नहीं आता है। लेकिन थोड़ा सा अगर आप पेशेंस बनाओगे और उसको एक दो बार समझने की कोशिश करोगे तो डेफिनेटली समझ जाएगा, क्योंकि ये मेरा एक्सपीरियंस है। जब मैं पहली बार टेंथ पास करके इलेवेंथ में गया था तो मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि ये हो क्या रहा है, क्योंकि हमारे लिए सब चीज़ नया होता है और पहली बार हम लोग कॉलेज में आए हैं, जूनियर कॉलेज में आए हैं, ठीक है ना, एफ वाई जे सी, तो बहुत ही अलग फीलिंग आता है वो चीज़। तो ये सभी चीज़ें जो है हमारे दिमाग में हावी होती है, तो वो चीज़ को हावी नहीं होने देना है, बस अपने पढ़ाई पे फोकस रखना है, हर चीज़ आपको मिल जाएगा। और हम पूरी तरीके से यहाँ पे आपके सामने डेडिकेटेड है, हर चीज़ आपको time to time quality education provide करते रहेंगे हर एक सब्जेक्ट के लिए, टेंशन मत लेना, ठीक है दोस्तों। तो आज का लेक्चर नंबर टू है, इसके पहले लेक्चर नंबर वन अगर आपने नहीं देखा है तो प्लीज देख लेना, क्योंकि वो चीज़ बेसिक था जो मैंने आपको बताया था इस चैप्टर के बारे में, तो जरूर देख लेना। आज लेक्चर नंबर टू है, स्टार्ट करेंगे। लेकिन इसके अलावा आपके अगर कोई लाइक दूसरे फ्रेंड्स होंगे जो टेंथ में होंगे, नाइन्थ में होंगे, एट्थ में होंगे, सेवन होंगे, तो उनको जरूर से सजेस्ट कर देना कि प्लेलिस्ट में उनके लिए बहुत सारे वीडियोस है, पूरे के पूरे साइंस सब्जेक्ट, मैथ्स सब्जेक्ट का पूरा का पूरा चैप्टर्स हमने अपलोड करके रखा है। और आप लोग को भी बता दो, इलेवंथ स्टैंडर्ड के स्टूडेंट जो आप लोग अभी इस वक्त इलेवंथ में हो, उनको मैं बता रहा हूँ यहाँ पे कि आपके लिए फिजिक्स के बहुत सारे चैप्टर्स जो हमने ऑलरेडी पहले ही बना लिए थे वो सभी चीज अवेलेबल है प्लेलिस्ट के अंदर। आप जाओगे, इलेवंथ फिजिक्स का प्लेलिस्ट है, वैसे ही इलेवंथ बायोलॉजी का प्लेलिस्ट है, उसमें बहुत सारे चैप्टर्स, चैप्टर नंबर वन भी वहां पे प्रेजेंट है, तो आप जरूर जाकर देखो, बहुत ही अच्छा लगेगा, बहुत ही अच्छी तरीके से हमने बनाया हुआ है, ठीक है। तो जरूर चेकआउट कर लेना और अच्छे से पढ़ना और अपने फ्रेंड्स लोग को शेयर कर देना, ठीक है दोस्तों। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की, जो कि आपका सबसे पहला जो आज का मैं टॉपिक लेके आया हूं आपके लिए वो है दोस्तों सप्लीमेंट्री यूनिट। तो ये सप्लीमेंट्री यूनिट एग्जैक्टली क्या होता है, इसको सबसे पहले हम समझने की कोशिश करते हैं। Supplementary units, okay, अब supplementary units, इसके पहले आपको याद होगा दोस्तों हमने बहुत सारे यूनिट्स पढ़े थे, फंडामेंटल क्वांटिटी पढ़ा था, फंडामेंटल यूनिट्स पढ़ा, फिर डिराइव क्वांटिटी, डिराइव यूनिट्स पढ़े, बेसिक यूनिट्स पढ़े थे। तो बेसिकली अगर बात करें कि सेवन फंडामेंटल या फिर बेसिक यूनिट्स के अलावा there are two more types of units which are known as the supplementary unit. यानी कि जो बेसिक हमने जो कल पढ़ा था लेक्चर नंबर वन में, जो बेसिक टाइप के फंडामेंटल यूनिट्स जो पढ़े थे, उसके अलावा जो यूनिट्स होता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, सप्लीमेंट्री। सप्लीमेंट्री नाम में पता चल जाएगा, सप्लीमेंट यानी कि एक्स्ट्रा। तो कुछ अलग से दो यूनिट ऐसे हैं जो एक्स्ट्रा होते हैं, अदर देन सेवन यूनिट्स होते हैं, तो उसी को बोलते हैं supplementary units. एग्जांपल के तौर पे यहाँ पे plane angle और एक दूसरा है आपका solid angle. तो ये दो यूनिट क्या है इसको आज हम लोग स्टडी करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ने जा रहे हैं दोस्तों plane angle, ठीक है, हम लोग पढ़ने जा रहे हैं plane angle के बारे में, और plane angle उसको लिखते हैं हम लोग डी थीटा से। अब आपको एक चीज यहां पे नजर आओगा, मैंने लिखा है डी थीटा, और आपको ये चीज आदत डालनी पड़ेगी दोस्तों, क्योंकि अभी आपका जो फिजिक्स वगैरह आएगा ये नॉर्मल नाइन टेंथ के लेवल का फिजिक्स नहीं है, थोड़ा सा टफ लेवल का फिजिक्स है। इसमें आपको साइंस के अंदर भी मैथ्स देखने मिलेगा, यानी कि एक तरीके से आप चीजें थियोरेटिकल पढ़ रहे हो लेकिन उसके अंदर भी आपको कुछ ना कुछ वर्ड्स, कुछ ना कुछ ऐसे सिंबल्स देखने मिलेंगे जो मैथमेटिकल एक्सप्रेशन को रिप्रेजेंट करते हैं। इसी का नाम तो है फिजिक्स दोस्तों। तो ये चीज समझ लो, आगे आगे जाओगे, इलेवेंथ में जाओगे, ट्वेल्थ में जाओगे और टफ होते जाएगा, फिर इंजीनियरिंग करोगे और टफ होते जाएगा। लेकिन ये टफ बोलने के लिए होता है, एक बार कोई चीज समझ में आ जाती है तो वो टफ टफ नहीं होता, ये सबको पता है। बचपन में एबीसीडी भी हमें टफ लगा था, लेकिन आज के डेट में कैसे फर्राटेदार लिखते हैं, क्यों? क्योंकि आदत हो गया, पढ़ लिया हमने। तो उसी प्रकार आप जो भी चीज ध्यान लगा के पढ़ोगे तो वो सब चीज आपको ईजी लगेगा, ये चीज ध्यान में रखना, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करें दोस्तों plane angle की। तो plane angle की अगर मैं बात करूं, ये क्या होता है, it is the ratio of the length of arc of a circle to the radius of the circle. यानी कि पहले मैं इसका डेफिनेशन लिख दूं, क्या बोला मैंने, it is the ratio of ratio of the length of the arc of the circle, it is the ratio of the length of the arc of the circle to the radius of the circle, to the radius of the circle. अब इसके लिए हमें एक सर्कल की जरूरत पड़ेगी, सर्कल नहीं, हम लोग एक टुकड़ा लेंगे उसका। तो यहां पे डायग्राम मैं बनाने की कोशिश करता हूं। Let's suppose I am taking one diagram, एक पार्ट ले लेता हूं सर्कल का, एक आर्क का टुकड़ा, सेक्टर होता है ना, आपको पता है सेक्टर, जैसे ये पूरा अगर इसको कंसीडर करो तो ये पूरा सर्कल होता, अगर मैं यहां से इसको पूरा ऐसा ड्रॉ कर दूं तो ये पूरा सर्कल होता। पिज्जा खाते हो ना, पिज्जा, उसका एक स्लाइस कैसे निकालते हो, वैसे हमने पूरे सर्कल में से एक पिज्जा का स्लाइस जो है समझ लो काट के निकाल दिया। यहां पे पूरे सर्कल में से समझ लो एक पिज्जा का जो स्लाइस है वो काट के निकाल दिया, तो ये हो गया उसका सेक्टर। अब इसके हिसाब से बात करें, दिस पॉइंट समझ लो ए, दिस पॉइंट समझ लो बी, और ये जो है ये क्या है, ये आर्क है ना, आपने मैथ्स तो पढ़ा ही है, तो ये क्या चीज होता है, आर्क होता है, ठीक है। तो आर्क का ये क्या है, लेंथ है, तो इसको मैंने मान लिया डीएस। डीएस क्यों माना, D is nothing but small के लिए, ये छोटा हिस्सा है, इसके लिए मैंने डीएस माना, ठीक है। एस तो पता है आपको, डिस्टेंस के लिए हम लोग एस लेते हैं ना, तो वैसे हमने डीएस माना, ठीक है। अब ये एंगल को मैं मानता हूं दोस्तों थीटा, थीटा यानी एंगल होता है, सभी को पता है, तो इसको मैंने मान लिया थीटा। अब वो छोटा पार्ट है इसीलिए मैं इसको मानूंगा डी थीटा, जैसे इसको मैंने ds माना, नॉर्मल क्या है, ये एस होता है, ये डिस्प्लेसमेंट यानी डिस्टेंस जो होता है वो सिर्फ एस होता है, लेकिन ये छोटा पार्ट कंसीडर कर रहा हूं इसके लिए मैं डी लिया। वैसे एंगल थीटा ही होता है लेकिन छोटा पार्ट कंसीडर कर रहा हूं इसके लिए मैंने ले लिया साथ में डी, यानी डी थीटा हो गया and this part is known as DS हो गया, ठीक है। एंड यहां से लेके दिस पॉइंट को नाम दे देता हूं ओ, यहां से लेके बी तक का जो है होगा डिस्टेंस वो क्या होगा, उस सर्कल का रेडियस होगा यानी आर, बराबर ना। तो ये उसका रेडियस हो गया, this is the length of arc और distance of the arc ds and this is the angle which is formed with the help of radius and arc जिसका नाम है d थीटा। ये आपको समझ में आया। तो according to the definition of the plane angle, what do you mean by plane angle? This is the plane angle, this is not 3D, this is not, this is only 2D, इसको plane angle बोलते हैं, ठीक है। तो हमारा डेफिनेशन क्या बोलता है, it is the ratio of the length of the arc of the circle. तो ये बोल रहा है length of the arc of the circle का रेशियो, यानी मेरा length of the arc of circle क्या है यहाँ पे ds है, यानी कि ये हो गया ds। रेशियो मतलब क्या होता है, अपॉन में लेना होता है, मैथ्स में इतना तो पढ़ा ही आपने 9 10 तक, तो अपॉन में होता है, और किससे है, to the radius of the circle, यानी नीचे क्या आ जाएगा आर, यानी कि ds upon r, this will be the, this will be what, this will be your particular ratio. लेकिन वो किसके बराबर है, टू द एंगल। क्या बोल रहा हूं मैं कि plane angle is the ratio of length of the arc. तो plane angle यहां पे क्या लिया है मैंने, डी थीटा, यानी कि ये हो जाएगा d theta is equal to ds upon r, यानी कि हमें अगर एंगल का वैल्यू निकालना है and this angle is called as d theta का मतलब क्या है, डी थीटा यहां पे क्या है, plane angle है, और plane angle का ही वैल्यू हमें निकालना है। तो इन शॉर्ट मैं क्या बोल सकता हूं, if we want to find out the plane angle, the value of the plane angle, we have to divide ds यानी कि the length of the arc to the radius of the circle, and the definition itself says that the ratio of the arc of the circle to the ratio of the radius of the circle is nothing but the angle, यानी plane angle, that is d theta. समझ में आ रहा है? तो ये पहला पार्ट था, आपको उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज समझ में आ गया होगा, क्लियर है। और यहाँ पे जो एंगल होता है वो रेडियन में होता है, आपको पता है डिग्री और रेडियन, ठीक है ना, फर्क होता है पाई बाय वन एटी का। ये सब आगे आगे पढ़ोगे आप, टेंशन मतलब अभी सब चीज बता दूंगा, आप बिल्कुल डर जाओगे। अभी बहुत पहले ही पहला चैप्टर पढ़ रहे, वो भी दूसरा लेक्चर पढ़ रहे, बाकी सब्जेक्ट्स भी आएंगे धीरे धीरे, अपने आप हो जाएगा। थोड़ा सा पेशेंस लेवल बना के रखो, हर चीज आपको मिल जाएगा। अब दूसरी यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ दैट इज solid angle. तो solid angle क्या है, यहाँ पे हम लोग इसको देखने की कोशिश करते हैं, लेकिन इसके लिए मुझे सबसे पहले इस चीज को रफ करना पड़ेगा, ठीक है। ये समझ में आ गया, this is the plane angle d theta. अब वैसे ही एक एंगल होगा solid angle, यानी कि सॉलिड में कैसा दिखेगा ये हम लोग देखेंगे यहाँ पे। तो इसको रफ कर रहा हूं, supplementary units का सेकंड पार्ट, ये पहला पार्ट देख लिया हमने, अब सेकेंडरी, माफ करना, supplementary units का सेकंड पार्ट देखेंगे। ओके, हो गया रफ। चलिए अब देखते हैं supplementary units का मतलब क्या होता है। तो supplementary units की अगर मैं बात करूं, जिसका नाम है सेकंड जो एंगल है मेरा, उसका नाम क्या मैंने बोला, solid angle. तो सेकंड वाला solid angle, solid angle, ठीक है, this is the solid angle. इसमें भी डायग्राम आएगा, वो डायग्राम मैं सबसे पहले बना दूंगा। और ये solid angle को हम लोग लिखते हैं डी ओम, ठीक है, this is the symbol. Ohm बोलते हैं नॉर्मल तौर पे, रेजिस्टेंस के लिए यूज किया, लेकिन आप डी ओम बोल सकते हो या फिर आप इसको ऐसा याद रख सकते हो, ठीक है। अब यहां पे अगर मैं बात करूं, आपको नाम से थोड़ा बहुत एक चीज पता चल जाएगा दोस्तों कि ये जो चीज है ये क्या चीज है, solid angle है। तो solid angle है, इसका मतलब कहीं ना कहीं हमारा जो डायग्राम रहेगा वो एक सॉलिड रहेगा। और सॉलिड की जब भी हम बात कर रहे हैं यानी कि वो डायग्राम जो रहेगा वो थ्री डी में रहेगा। इसके पहले plane angle था, एक प्लेन, प्लेन मतलब टू डी, और सॉलिड आ गया यानी कि वो थ्री डी में रहेगा। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं उसका डायग्राम बनाने की कोशिश करता हूं। यहाँ पे सबसे पहले for example this is your diagram, ठीक है, थोड़ा सा अलग है, थोड़ा सा ध्यान से देखना आप लोग, okay, this will be the diagram. समझ में आ रहा है ये, ये कैसा थ्री डी में है, यानी कि सेम वही आर्क का जो टुकड़ा हमने जो टू डी में बनाया हुआ था इस प्रकार से ये चीज ये थ्री डी में है, बनाने की मैंने कोशिश की है, ठीक है ना। थ्री डी में समझ लो वो solid angle है। तो ये जो पर्टिकुलर चीज रहेगा यहाँ पे क्या आएगा, डी ए आएगा। क्यों डी ए आएगा? अब यहाँ पे लेंथ नहीं आ रहा है, अब वो पूरा का पूरा एरिया आएगा क्योंकि ये पूरा जगह है। यहाँ पे क्या था, सिर्फ डी एस था, क्यों? क्योंकि ये सिर्फ एक लाइन है जो कि एक आर्क है, तो सिर्फ लाइन का लेंथ ही आएगा। लेकिन यहाँ पे तो ये पूरा डब्बा जैसा दिख रहा है, तो यानी कि उस चीज का क्या आएगा, एरिया आएगा, यानी डीए आएगा। फिर यहाँ पे उस चीज का रेडियस रहेगा, तो वो तो चलो आर रहेगा, मतलब वो तो रेडियस तो रहेगा ही ना, वो तो सेम ही रहेगा, रेडियस कहीं जाने नहीं वाला। एंड दूसरा चीज यहाँ पे क्या होने वाला है, that is D ओम। तो डी ओम क्या है यहाँ पे, that is solid angle. तो यहाँ पे जो एंगल हम लोग लेने वाले हैं वो क्या रहेगा, डी ओम, यानी कि solid angle होने वाला है। इसका नाम ओ मान लो, बाकी आप जो चाहे देना चाहते हो वो दे सकते हो, ठीक है। तो अभी देखते हैं कि इसका डेफिनेशन क्या है। तो डेफिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू की बात करें कि ये जो चीजें होता है ये एक थ्री डायमेंशनल एनालॉग है, यानी कि ये थ्री डी फिगर है, ओके। एंड इसके हिसाब से बात करें, it is defined as the area of a portion of the surface of a sphere to the square of the radius of the sphere. यानी कि इसका डेफिनेशन सबसे पहले मैं लिखने की कोशिश करूं, it is defined as the ratio of area of the sphere, area of the area of the portion of the surface of sphere, portion of the surface of sphere. समझ में आ रहा है? ये एक स्पीयर का ही टुकड़ा होगा ना। अब देखो ये जो चीज था ये टू डी में था, इसको मैं कंप्लीट करूंगा तो ये सर्कल बनेगा, लेकिन ये थ्री डी में जो है इसको मैं कंप्लीट करूंगा तो एक स्पीयर बनेगा, एक बॉल शेप बनेगा। तो समझ लो एक बॉल शेप में से नहीं इतना मैंने टुकड़ा काट के निकाला हुआ है, समझ में आ रहा है। तो उसका जो एक पोर्शन मैंने लिया, एक टुकड़ा लिया, पोर्शन का एरिया अगर मैं कंसिडर करूंगा, उसका रेशियो निकालूंगा टू द, किससे निकालूंगा, टू द रेडियस ऑब्वियसली। यहां से भी, यहां पे भी मैंने रेडियस से ही निकाला था रेशियो उसका, और यहां पे भी मैं किससे निकालूंगा, square of the radius of the sphere, to the square of the radius, square of the radius of the sphere. और आप लोग अभी एक सवाल यहां पे क्रिएट करोगे, नहीं करोगे तो जरूर से करना, क्योंकि आप 11th में आ गए दोस्तों, आप सवाल आपको पूछना पड़ेगा। क्या पूछना पड़ेगा? आपके मन में एक सवाल आया होगा कि सर, सर यहां पे जो आप मैंने लिखा डेफिनेशन देखो, डेफिनेशन ध्यान दो, दिमाग लगाओ, डेफिनेशन में ध्यान दो। क्या बोला है मैंने कि solid angle is defined as the ratio of the area of the portion of the surface of the sphere. तो ये उसका area of the portion of the surface of the sphere हो गया, एंड वो किससे रेशियो बनाएगा? To the square of the radius of the sphere. यानी ये रेडियस जो है, ये जो रेडियस मैंने आर लिखा, ये पूरा का पूरा क्या है? आर है ना, ये पूरा का पूरा क्या है? रेडियस है, आर है, ठीक है ना। यहां, यहां तक, माफ करना, यहां तक आर आएगा, यहां तक आर आएगा, ये पूरा का पूरा आर क्या है? रेडियस है। तो यहां पे मैंने ये चीज क्यों लिखा है, स्क्वायर ऑफ द रेडियस क्यों लेना है? क्योंकि इसके पहले जो हमने पढ़ा था plane angle में, उसमें तो सिर्फ रेडियस था, स्क्वायर नहीं था। लेकिन आप लोग के सवाल में ही आपका जवाब पूछा छुपा हुआ है। कैसे? कि ये जो चीज आप देख रहे हो, इसमें आपको एक चीज नजर आ रहा है कि ये एक plane angle है। तो जब plane angle की बात कर रहे हैं तो ये जो पोर्शन है सिर्फ यही इसका रेडियस है ना, यही इसका रेडियस है, यानी कि आर जो है सिर्फ सिंगल है, एक ही जगह है, क्योंकि ये प्लेन में है, थ्री डी में नहीं है। लेकिन ये चीज थ्री डी में है, तो जो रेडियस यहां पे है वही रेडियस यहां पे भी है। अब आप बोलोगे सर ये भी तो रेडियस है, लेकिन ये रेडियस नहीं था आपका, ये रेडियस नहीं था, ये तो टुकड़ा था ना, रेडियस तो ये हो गया, ये पूरा ये रेडियस का टुकड़ा था, ठीक है ना, ये कॉर्ड बन जाता है एक टाइम पे, लेकिन वो रेडियस का पार्ट नहीं था। तो यहां पे जो रेडियस है वो दो बार आ रहा है, दैट्स वाई हमें आर मल्टीप्लाई बाय आर करना पड़ेगा। इसीलिए ये आर ये आर मिला के क्या बन जाएंगे, square of the radius of the sphere. यानी कि इन शॉर्ट इसका मैं अगर मैथमेटिकल एक्सप्रेशन लिखूं, solid angle is defined as the ratio of the area of the portion of the sphere, जिसका नाम है D O M, to the ratio of, किसके ratio, square of the radius, यानी आर स्क्वायर, और वो किसके इक्वल रहेगा, solid angle के, यानी कि माफ करना, हाँ माफ करना, यहाँ पे डी ए आएगा, ठीक है, डी ए आएगा, क्यों? क्योंकि ये solid angle का नाम क्या है, डी ओ एम है, तो D O M is equal to D A by upon R square, ये बनेगा मेरा फॉर्मूला, जो कि सेटिस्फाई करता है हमारे डेफिनेशन को कि जो ये है, ये क्या है, इसका नाम क्या है, solid angle. तो solid angle is defined as the ratio of the area of the portion of the sphere, तो यही है ना, area of the portion of the sphere upon, यानी रेशियो ऑफ किसके साथ, square of the radius of the sphere, तो ये उसका रेडियस है। And this is the formula for calculating the solid angle of a three D figure, और we can say a supplementary unit, and this is all we called as the supplementary unit. Clear? उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज बड़ी आराम से बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा। क्लियर है? और वही चीज अगर पूरे इंटायर स्पीयर का मैं निकालूंगा, समझ लो पूरा का पूरा एंटायर स्पीयर, अगर मैं पूरा स्पीयर को कंसीडर करूं तो उसका भी हम लोग फॉर्मूला निकाल सकते हैं। तो एंटायर स्पीयर का जो फॉर्मूला है दोस्तों वो हो जाएगा दोस्तों four pi R square upon R square. Four pi R square मतलब क्या होता है, पूरा का पूरा सरफेस का एरिया, आप सभी को पता है, बचपन में पढ़ा है, नाइन टेंथ में पढ़ा है। What is the area of the sphere? 4 pi r square, और upon to the ratio of the square of the radius, square of the radius r square, this r square, this r square will be get cancel, तो क्या बचेगा सिर्फ हमारे पास, दैट इज 4 पाई। क्या बचेगा दोस्तों, 4 पाई बचेगा।
क्लियर है? उम्मीद करता हूं आपको ये बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो this is the topic we want to discuss with you, that is the supplementary unit. First we had discuss the plane angle, that is d theta, and secondary we had discuss the solid angle, that is d ohm. Ohm बोल सकते हो या फिर जो भी इसका नाम है, बेसिकली ओहम ही बोलते हैं, ठीक है। तो ये चीज आप ध्यान में रख सकते हो, solid angle के तौर पे इसको याद रखना है। क्लियर है? फॉर्मूला भी आपको पता चल गया, ठीक है। तो यही था हमारा लेक्चर। लेकिन एक छोटा सा चीज और पढ़ना है दोस्तों, जो मुझे आज आपके लिए पढ़ाना है, जिसका नाम है दोस्तों convention for the use of the SI unit. आप SI unit पढ़ चुके हो, SI unit क्या होता है, बहुत सारे यूनिट्स होते हैं, हमने कल भी डिस्कस किया था। तो उसके कन्वेंशन क्या है, मतलब क्या तौर से हम लोग यूज कर सकते हैं, क्या क्या रूल्स एंड रेगुलेशन आ जाता है एक SI unit को कंसिडर करने के टाइम पे। तो वो छोटा सा चीज है, चार पांच पॉइंट है, उसको डिस्कस कर लेते हैं, फिर आज का लेक्चर को स्टॉप कर लेंगे, ठीक है। तो अच्छे से ध्यान से देख लेना, बहुत ही ईजी टॉपिक है, बहुत ही मजेदार टॉपिक है। ओके, थोड़ा सा इसको देख लेते हैं, समझने की कोशिश कर लेते हैं, ठीक है। फटाफट इसको रफ कर लेता हूं। ओके, अब डाल देते हैं heading, that is the sign convention for the SI units, ठीक है। Convention for the use of SI units, convention for the use of SI units. इसमें ना अभी हमने जो plane angle वगैरह पढ़ा, जो solid angle पढ़ा, उसमें न्यूमेरिकल्स भी होते हैं, लेकिन न्यूमेरिकल्स हम लोग सब एंड में कराएंगे एक ही बार। जो भी न्यूमेरिकल्स होंगे चैप्टर के अंदर या फिर जो भी सॉल्व करने वाली चीजें होंगे वो सब हम आखिरी में कराएंगे, ठीक है। तो आप टेंशन मत लेना, हम अपने हिसाब से करा रहे हैं, आपका काम है बस आराम से देखो और टेंशन मत लो, और हर चीज का कंसेप्चुअल नॉलेज आपको हम प्रोवाइड कर रहे हैं अच्छे से, तो टेंशन बिल्कुल मत लेना, हम है तो कोई टेंशन नहीं है, ठीक है ना। ओके, तो चलिए convention for the use of SI units की अगर हम बात करें तो सबसे पहला पॉइंट जो है वो है दोस्तों कि जो फिजिकल क्वांटिटी होता है उसका अगर हम यूनिट की बात करें तो the unit of the every physical quantity should be represented by its symbol. यानी कि जो भी यूनिट रहेगा उसको पूरा पूरा लिखने की जरूरत नहीं है, उसको सिर्फ अगर सिंबल भी लिखेंगे हम लोग उस चीज का तो वो हम लोग चलेगा। यानी कि देखो मैं ये जो पॉइंट्स है ना, कन्वेंशन का जो पॉइंट्स है बहुत लंबे लंबे पॉइंट्स है, उसको मैं पूरा लिखाऊंगा नहीं, ये सब चीज आपके बुक्स वगैरह में मिल जाएगा आपको, टेंशन लेने वाली बात नहीं है, ठीक है। हमारा काम है कम टाइम में आपको नॉलेज देना, हमारा काम है कंसेप्चुअल नॉलेज देना, तो ये समझने की कोशिश करो। तो सबसे पहला पॉइंट ये बोलता है कि हमारा कोई भी फिजिकल क्वांटिटी हो उसका जो यूनिट होगा ना उसका सिर्फ और सिर्फ सिंबल अगर लिखेंगे तो वही इनफ होता है, और हमें लिखना भी सिर्फ सिंबल ही चाहिए। जैसे कि अगर मुझे समझ लो लेंथ का यूनिट लिखना है तो लेंथ का यूनिट क्या होता है, मीटर होता है। तो मैं हर जगह क्या ऐसा मीटर लिखूंगा क्या कि समझ लो 70 मीटर, ठीक है ना, सेंटीमीटर लिखना है तो 70 centimetre, C E N T I M E T R E. हम लोग को ये लिखने की जरूरत नहीं है, हम लोग जस्ट उसका सिंबल यूज करेंगे तो भी चल जाएगा। यानी मीटर के लिए एम यूज किया, सेंटीमीटर के लिए सी एम यूज कर लिया, आप टेम्परेचर के लिए केल्विन पूरा लिखने की जरूरत नहीं, सिर्फ के लिख दिया तो भी काम चल जाएगा। यानी कि पहला पॉइंट ये सेटिस्फाई करता है हमें कि हमें कोई भी यूनिट को पूरा पूरा लिखने की जरूरत नहीं होती है, सिर्फ इनिशियल्स जो होते हैं यानी सिंबल जो होते हैं वही लिखना काफी होता है। सेकंड पॉइंट की अगर मैं बात करूं जो कि यहां पे मेंशन किया हुआ है कि जो यूनिट होता है ना उसका फुल नेम अगर हम पूरा लिखेंगे, अगर बाई चांस हमें लिखना पड़े कोई भी फुल नेम, तो कभी भी याद रखना कि कोई भी यूनिट का पूरा नाम अगर आपको लिखना है तो उसका पहला लेटर हमेशा किससे स्टार्ट होगा, स्मॉल लेटर से स्टार्ट होगा। यानी कि समझ लो आपका फोर्स है, तो फोर्स मेरा एक फिजिकल क्वांटिटी है, तो फोर्स का जो यूनिट होता है दोस्तों वो क्या होता है दोस्तों, न्यूटन होता है। तो आपको अगर न्यूटन लिखना है तो आप ऐसा लिखोगे न्यूटन, यानी कि आपने लिखा समझ लो 70 न्यूटन, आपने लिखा 70 न्यूटन, तो आपको न्यूटन इस प्रकार लिखना है, यानी कि पहला जो लेटर रहेगा, पहला जो अल्फाबेट रहेगा वो हमेशा स्मॉल रहेगा। आपको इस प्रकार नहीं लिखना है 70 न्यूटन पूरा पूरा नहीं लिखना है। यानी कि इससे एक चीज क्या पता चला कि कभी भी आप अगर यूनिट का पूरा नाम यूज कर रहे हो तो आपको पूरा नाम के लिए पहला जो लेटर रहेगा वो हमेशा स्मॉल लेटर यूज करना होता है। क्लियर है? कोई भी यूनिट की बात हो, समझ में आ गया? क्लियर है दोस्तों? और एक और चीज इसमें यह भी आता है कि अगर आप सिर्फ और सिर्फ सिंबल यूज करोगे, जैसे कि 70 है लेकिन न्यूटन का मुझे सिर्फ सिंबल यूज करना है, तो जब सिंबल यूज करोगे तब आपको कैपिटल लेटर ही लिखना पड़ेगा, स्मॉल लेटर आप नहीं लिख सकते अगर उसमें होगा तो। क्लियर है? स्मॉल लेटर हम लोग पूरे में लिखते हैं और कैपिटल लेटर हम लोग जब उसका सिंबल यूज करते हैं तभी लिख सकते हैं, दैट इज द 70 न्यूटन। समझ में आ गया? ये दो बेसिक रूल आपको समझ में आ गया होगा, उम्मीद करता हूं। अब इसको मैं रफ कर लेता हूं, ठीक है, थोड़ा सा स्पेस बना लेता हूं। ओके, ध्यान दो उसको थोड़ा सा, समझ में आ रहा है? बहुत ही सिंपल सिंपल पॉइंट्स है दोस्तों, ये बहुत ही सिंपल चीज है और ये चीज एग्जाम में पूछ भी सकता है कि write the convention for the use of the SI, यानी आप एसआई यूनिट कैसे यूज कर सकते हो, उसका कन्वेंशन कुछ बताओ। तो इस हिसाब से आपको ये सब चीज जो है वो याद रखनी होती है। क्लियर है? अब तीसरा मैं बात करूं कि जो सिंबल्स होता है यूनिट का उसको हमेशा ना प्लूरल में जो है वो नहीं लेना होता है। जैसे कि बहुत सारे लोग क्या होते हैं, अभी मुझे लिखना है, समझ लो आपको इसको प्लूरल जो होते हैं ना उसमें नहीं यूज करना है, नॉट प्लूरल नॉट, यानी कि प्लूरल, प्लूरल में नहीं लिखना होता है। प्लूरल का मतलब क्या होता है, जैसे कि कोई एक यूनिट लेता हूं मैं, समझ लो मैंने ले लिया मीटर, ठीक है, तो आप अगर वन मीटर लिखोगे तो एक ही मीटर हुआ, लेकिन मुझे बहुत सारे मीटर लिखने हैं, यानी सौ मीटर लिखने हैं, तो मैं क्या ऐसा लिखूंगा क्या सौ मीटर्स ऐसा लिखूंगा क्या? नहीं ना, यानी कि कोई भी यूनिट लिखते टाइम वो एक होगा, तो जो हम लोग लिखते हैं वो मीटर रहेगा या फिर कोई भी केजी रहेगा। तो अगर उसको हम लोग बहुत ज्यादा लिखेंगे यानी उसका नंबर जो है बढ़ते जाएगा तो उसके आगे एस नहीं लगेगा। यूजुअली हम लोग क्या लगाते हैं, एस लगाते हैं ना, जैसे वन मैंगो बोलते हैं और टेन हो गए तो टेन मैंगोज बोलते हैं, लेकिन वो थिंग है, ये एक वो एक क्या है, वो एक प्रोडक्ट है, वो एक चीज है, लेकिन ये चीज नहीं है, ये एक यूनिट है। तो यूनिट सबके लिए सेम होता है, यानी कि वो चाहे एक हो, चाहे वो सौ हो, चाहे वो हजार है, वो कैसे रहेगा, सिर्फ और सिर्फ मीटर ही रहेगा, यानी कि एस जो है वो नहीं लगेगा। प्लूरल क्या बोलते हैं, प्लूरल मतलब क्या होता है, ज्यादा, एस लगाना। प्लूरल का मतलब क्या होता है, एस लगाना। इंग्लिश में पढ़ा है सिंगुलर प्लूरल, राहुल का राहुल्स बन जाएगा, समझ में आ रहा है, सिंगुलर प्लूरल ये इंग्लिश में पढ़ा था, तो वही चीज है यहाँ पे, समझ में आ गया, क्लियर है। तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको बहुत ही इजीली समझ में आ गया होगा। और एक और चीज होता है दोस्तों कि यहां पे बहुत सारे लोग गलतियां करते हैं। चौथा पॉइंट जो है हमारा, चौथा जो रूल है ऐसा यूनिट लिखने का, चौथा जो रूल है कि लोग जब यूनिट लिखते हैं तो हमेशा जब यूनिट लिखेंगे, जैसे कि मैंने लिखा 25 न्यूटन, ठीक है ना। समझ लो मैंने यूनिट लिख दिया 25 न्यूटन। तो लोग क्या करते हैं, यूनिट के बाद फुल स्टॉप दे देते हैं, क्योंकि उनको पता है कि हमेशा खत्म करना है हमको फुल स्टॉप से, लेकिन ये गलती नहीं करना है, आपको फुल स्टॉप नहीं देना है। आपको इसको कैसे लिखना है, 25 न्यूटन को आप कैसे लिखोगे, 25 न्यूटन, खत्म, आपको फुल स्टॉप देने की जरूरत नहीं है। यानी कि the basic rule to write SI unit is that you should never give a full stop after the unit. After the unit यानी यूनिट के बाद आपको कभी भी फुल स्टॉप नहीं देना है, डायरेक्टली खत्म करना है, दैट इज 25 न्यूटन। समझ में आ गया? ये आपका चौथा पॉइंट है। समझ में आ रहा है? देखो साइन कन्वेंशन बहुत ईजी है, SI units के लिए कन्वेंशन यूज करना बहुत ही ज्यादा सिंपल है। और कुछ पॉइंट्स है यहाँ पे जो मेंशन मैं करना चाहूंगा, जैसे कि अगर मैं बात करूं नेक्स्ट, ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट की बात करूं, एक और चीज है यहां पे कि अगर हम लोग कुछ यूनिट्स और यहां पे आ, कुछ सिंबल्स होते हैं, कुछ यूनिट्स होते हैं, उसको अगर मैं एक साथ यूज करने की कोशिश करूं दोस्तों, वो अवॉइड करना चाहिए। यानी कि कुछ सिंबल्स और कुछ यूनिट एक साथ हम लोग यूज नहीं कर सकते। जैसे कि अगर मैं बात करूं कि समझ लो एक यूनिट है जूल पर केजी केल्विन, यहां पे मैं लिख के दिखाता हूं पहले, समझ लो जूल पर केजी केल्विन, ये मेरा क्या एक यूनिट है, ठीक है। अब ये एक यूनिट है दोस्तों, समझ लो इसको, ये करेक्ट है, लेकिन अगर हमने इसको ऐसा लिखा, हम हमने ऐसा लिखा, देखो इसको हम ऐसा लिखते हैं जूल पर केजी केल्विन, तो ये चीज गलत हो जाएगा। क्यों गलत हो आपको समझ में आया क्या? देखो इसको पहले मैं मिटा देता हूं, इसका काम नहीं है। देखो समझने की कोशिश करो, ये हमारा एक नया रूल है साइन कन्वेंशन का SI यूनिट को लिखने के लिए, कि अगर आप यूनिट जब लिख रहे हो, खासकर जब मिक्स्ड यूनिट है, बहुत सारे यूनिट हो सकते हैं ना एक साथ आ जाए, मीटर पर सेकंड आ गया, देखो मीटर पर सेकंड स्क्वायर आ गया, जूल पर केजी केल्विन आ गया, ऐसे बहुत सारे खतरनाक यूनिट आपको देखने मिलेंगे आगे जाके। लेकिन राइट राइट करने का तरीका जो है वो ये है, ना कि ये। क्यों ये सही है और ये गलत है, ऐसा क्यों? क्योंकि आप देखोगे तो यहां पे भी सिंबल है, जूल है, पर केजी है, ये भी सिंबल है, केल्विन ये भी सिंबल ही है, यानी कि तीनों के तीनों जो यूज किया है वो सिंबल ही यूज किया है। लेकिन यहां पे आप देखोगे जूल मैंने पूरा का पूरा लिख दिया, जूल यूनिट का पूरा नाम है तो पूरा का पूरा लिख दिया, उसके बाद मैं सिंबल यूज कर रहा हूं केजी और केल्विन, यानी कि एक सिंबल है और दूसरा पूरा का पूरा यूनिट है। तो कभी भी यहां पे सिंबल और यूनिट एक साथ पूरा का पूरा नहीं लिख सकते, या तो लिखना है तो पूरा का पूरा लिखो, या तो पूरा का पूरा सिर्फ और सिर्फ सिंबल यूज करो। तो ये उसका बेसिक रूल है। तो this is the right, this is the wrong, ये आपको याद रखना है। क्लियर है, समझ में आ रहा है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज भी आपको बहुत ही इजीली समझ में आ गया होगा। ओके, एंड एक और चीज ये है दोस्तों कि बेसिक तौर पे अगर हम बात करें कि एक और चीज आपको ध्यान रखना है कि कभी भी आप अगर कोई भी यूनिट लिखते हो तो ये जो दूसरा यूनिट जब साथ में आता है, यानी कि जूल पर केजी तो एक हो गया, लेकिन ये साथ में के जो आ गया, ये क्या हो रहा है, उसके साथ मल्टीप्लाई हो रहा है, यानी कि केजी डॉट के है ना। तो हमेशा याद रखना कि इनके बीच में क्या होना चाहिए, एक स्पेस होना चाहिए, चिपका हुआ नहीं रहना चाहिए। यानी कि आप ऐसे नहीं लिख सकते इसको जूल पर केजी केल्विन, ऐसा चिपका के नहीं लिख सकते, नहीं तो कंफ्यूजन हो जाएगा। तो यानी कि इन शॉर्ट जब दो यूनिट आपस में मल्टीप्लाई हो रहे होंगे, यहाँ पे केजी और केल्विन दोनों आपस में क्या हो रहे हैं, मल्टीप्लाई हो रहे हैं, तो यानी कि इनके बीच में क्या होना चाहिए, एक स्पेस, एक स्पेस होना जरूरी है। तो ये कुछ बेसिक रूल्स है आपके, क्लियर है, समझ में आ गया दोस्तों। तो उम्मीद करता हूं ये सभी चीज आपका क्लियर हो गया होगा। तो यही था सब कन्वेंशंस जो हमने बताने की कोशिश की, यही था टोटल पांच छह मैंने बता दिया, छह सात है टोटली, तो हर चीज मैंने बता दिया। उम्मीद करता हूं आपको क्लियर हो गया होगा। And last but not the least कुछ कन्वर्जन का यहाँ पे मेथड है वो भी बता देता हूं। तो कन्वर्जन की अगर मैं बात करूं कि एक मिली सेकेंड, एक मिली सेकेंड जो होता है दोस्तों, उसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं सेकेंड में, ten raise to minus three second लिख सकते हैं। यानी एक सेकेंड डिवाइड बाय वन थाउजेंड कर दूंगा, इसका मतलब क्या हो, ten raise to minus three का मतलब क्या होता है, वन डिवाइड बाय वन थाउजेंड। ये ten raise to minus three जो लिखा, इसका मतलब ये होता है वन डिवाइड बाय वन थाउजेंड, ठीक है। तो वन मिली सेकेंड का मतलब होता है ten raise to minus three second, समझ में आ गया। वैसे ही अगर हम बात करें वन माइक्रो सेकेंड, यानी और छोटा वन माइक्रो सेकेंड की अगर मैं बात करूं तो वो होता है दोस्तों ten raise to minus six second, ten raise to minus six second. तो ten raise to minus six second का मतलब क्या हो जाएगा, वन अपॉन कितने से कितने हैं यहाँ पे छह है, यानी कि छह जीरो लगा दो, one two three four five six, छह जीरो लगा दिया, यानी इसका मतलब वन अपॉन वन वन कितना ही है, टेन लाख है ना, टेन लाख बराबर, दस लाख को डिवाइड करूंगा एक से तो उतना सेकंड जो होगा वो एक माइक्रो सेकंड के बराबर होगा। और उसी प्रकार लास्ट वन नैनो सेकंड, ठीक है ना, उसको कैसे लिखते हैं हम लोग वन नैनो सेकंड को, वन नैनो सेकंड को हम लोग लिखते हैं one N S, one nano second जो कि होता है ten raise to minus nine second. तो आप समझ जाओगे, यानी वन को एक लिखने के नौ जीरो के बाद उसको डिवाइड करोगे तो आपका जो वैल्यू है, तो यानी कि छोटे से छोटा वैल्यू हमने बता दिया है सेकंड्स का। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों बस आज का लेक्चर यहाँ पे मैं यहीं पे स्टॉप करना चाहूंगा, क्योंकि बहुत सारी चीजें ऑलरेडी मैंने बता दिया, चाहे वो supplementary angle, supplementary units हो जिसमें हमने solid angle और plane angle दोनों ही सब कंप्लीट करा दिया, और आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट कन्वेंशन जो आपको एग्जाम में पूछ सकते हैं, यूज ऑफ SI units, ये सब चीज मैंने आपको बता दिया और कन्वर्जन भी बता दिया। ऐसे और भी बहुत सारे कन्वर्जन है जो आगे हम लोग इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं, और साथ ही में कि कैसे हम लोग मेजरमेंट कर सकते हैं लेंथ को, क्या एंगल होते हैं, क्या मेथड्स होते हैं, वो सब डिस्कस करेंगे, और डायमेंशन जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है इस चैप्टर का वो भी आएगा, लेकिन आज नहीं, वो हमारा अगले लेक्चर में आ जाएगा। लेक्चर नंबर थ्री में हम सब चीज करा देंगे, ठीक है दोस्तों। तो टेंशन बिल्कुल नहीं लेना है, बस आप लोग बने रहना है हमारे साथ, हर चीज हम लोग टाइम टू टाइम आपको देते रहेंगे, ठीक है। तो बस आज का वीडियो इतना ही था। आपको मुझे कमेंट करके बताना है कि आपको ये वीडियो कैसा लगा है, जो भी कंटेंट हमने आज आपको पढ़ा है आपको प्लीज कैसा लगा है हमें कमेंट करके बताना, अपनी राय और सजेशन बहुत ही अच्छे से दे देना लिख के कमेंट में, ठीक है दोस्तों। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, अच्छा लगा है, यूजफुल लगा है फ्रेंड्स, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर जरूर से कर देना अपने सारे फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को, फटाफट से शेयर कर देना दोस्तों। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ में एक बेल आइकन होता है उसको भी प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में हम कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी, ठीक है। तो शेयर के ऊपर ज्यादा फोकस करो, क्योंकि हम आपके लिए नए तरीके से पढ़ा रहे हैं, बोर्ड के ऊपर पढ़ा रहे हैं, बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव तरीके से पढ़ा रहे हैं। तो प्लीज जितने भी स्टूडेंट्स हैं, आई एम रिक्वेस्टिंग यू कि आप ज्यादा से ज्यादा अपने सारे फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को शेयर करते रहो, तभी उन तक पहुंचेगा और रीच होगा, ठीक है दोस्तों। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.